Hello everyone, एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। ये वीडियो 10 Dumdaar Roj Bole Jane Wale अंग्रेजी वाक्य की सीरीज का एट्थ पार्ट है। इस सीरीज के हर एक पार्ट में हम बड़े ही काम के 10 Daily Use English Sentences सीखते हैं और उनकी प्रैक्टिस करते हैं बहुत ही कम समय में। सो गाइज, आज का हमारा पहला सेंटेंस है, वो तो बहुत बड़ा रईस है। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, सोचिए। गाइज, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे he is a great grandee. He is a great grandee. Grandee means रईस, जो पैसे वाला भी हो, साथ ही साथ उसका ओहदा भी ऊंचा हो। He is a great grandee, वो तो बहुत बड़ा रईस है। नेक्स्ट सेंटेंस इज, चोर ताला तोड़कर घर में घुस गया। The thief broke open the lock and entered the house. The thief broke open the lock and entered the house. Next sentence is, इतनी देर कैसे लग गई? What took you so long? What took you so long? इतनी देर कैसे लग गई? What took you so long? Next sentence is, मुझे बख्श दो, मतलब मेरा पीछा छोड़ो, बख्श दो मुझे। Spare me. Spare me. मुझे बख्श दो, spare me. Next sentence is, वो इस काम के लिए योग्य नहीं है। He is not fit for this job. He is not fit for this job. वो इस काम के लिए योग्य नहीं है, फिट नहीं है। He is not fit for this job. Next sentence is, उसने मेरे खिलाफ साजिश की, या फिर कुछ लोग इसको ऐसे भी बोलते हैं, उसने मेरे खिलाफ षड्यंत्र रचा। इसको इंग्लिश में बोलेंगे he conspired against me. He conspired against me. उसने मेरे खिलाफ साजिश की, he conspired against me. Next sentence is, वो अपनी कमियों के प्रति अंधा है, उसे अपनी कमियां तो दिखती ही नहीं है। He is blind to his faults. He is blind to his faults. वो अपनी कमियों के प्रति अंधा है। He is blind to his faults. Next sentence is, मैं तुम्हें अपने छोटे भाई के रूप में देखता हूँ। इसको इंग्लिश में बोलेंगे I look upon you as my younger brother. I look upon you as my younger brother. मैं तुम्हें अपने छोटे भाई के रूप में देखता हूँ। I look upon you as my younger brother. Next sentence is, आज उमस बहुत ज़्यादा है। It is very humid today. It is very humid today. आज उमस बहुत ज़्यादा है। It is very humid today. Last sentence for the day is, वो पूरा दिन फ़ोन में घुसा रहता है, जब देखो तब फ़ोन चलाता रहता है। इसको इंग्लिश में बोलेंगे he is engaged in phone throughout the day.
He is engaged in phone throughout the day. जब देखो तब वो फ़ोन में घुसा रहता है। He is engaged in phone throughout the day. So guys that's all for today. I hope आपके लिए ये सारे सेंटेंसेस काफ़ी यूज़फुल रहेंगे। इन सारे सेंटेंसेस में से आपका फेवरेट वाला कौन सा था मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम मिलेंगे जल्दी ही एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।